आज के दिन मार्केट में कुछ नॉर्मल क्वेश्चंस चल रहे हैं। पहले क्वेश्चन से हम शुरू करते हैं कि क्या यहाँ पे Nifty के 17000 जाने के ज्यादा चांसेस है या फिर इमीडिएटली 19000 जाने के चांसेस ज्यादा है, और दोनों ही सिनेरियो में क्या-क्या सर्कमस्टेंसेस हो सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन कि अगर हम जनरल मार्केट ट्रेंड की सीरीज को फॉलो करते हैं तो जनरल मार्केट ट्रेंड की सीरीज के अकॉर्डिंग मार्केट अप ट्रेंड में और डाउन ट्रेंड में कब और कैसे जाएगा, और अभी आज के दिन अगर हमें काम करना है तो कितनी क्वांटिटी के साथ और किस माइंडसेट से काम करना है। ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आज के दिन हमें समझना अपने माइंडसेट के लिए, अपनी क्लैरिटी के लिए जरूरी है। तो आज हम चलेंगे सीधा स्क्रीन के ऊपर और सबसे पहले सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस कर लेंगे जो आपको जानना जरूरी है। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है और डिफरेंट टाइप का वीडियो है क्योंकि हम यहां पे चार्ट में जाके डेली चार्ट पे, वीकली चार्ट पे कंप्लीट एनालिसिस करेंगे Nifty का और चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। चलिए चलते स्क्रीन के ऊपर और एक एक पॉइंट का डिस्कशन शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में ऐसा नहीं है कि हम इंट्राडे का डिस्कशन नहीं करेंगे, करेंगे, पर सबसे पहले इंपॉर्टेंट सवाल जो हमारे दिमाग में चल रहे हैं उसको क्लियर करने की कोशिश करते हैं। पहला क्वेश्चन ये होता है कि general market trend down trend में कब जाएगा कंप्लीट सिनेरियो के बेसिस पे। देखिए, अगर मार्केट 17,800 को इवन इंट्राडे बेसिस पे भी काट देता है और यहां पे सस्टेन हो जाता है तो ओवरऑल मार्केट को और चार्ट्स को देखते हुए, ये मैंने आपके सामने डेली कैंडल्स लगा रखी है, ओवरऑल चार्ट्स को और मार्केट को देखते हुए यहां पे मार्केट के डाउन ट्रेंड में जाने के चांसेस बने रहेंगे एंड ऑलमोस्ट सर्टन होगा कि मार्केट डाउन ट्रेंड में चले जाएगा। अभी हमारे वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन डेज का काउंट रफली फाइव टू सिक्स बच रहा है। आई थिंक एक या मैक्सिमम दो वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन डे, बल्कि नॉर्मल सिचुएशन में एक वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन डे होते ही मार्केट यूजुअली 17,800 को अंडरकट करने की कोशिश करेगा और डाउन ट्रेंड में हम जा चुके होंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि general market trend up trend में कम जाएगा। देखिए, एक बार मार्केट 18,300 को कट करके ऊपर की साइड सस्टेन करता है तो नॉर्मल सिचुएशन में चांसेस ये बनते हैं कि यहां पे हमें एक फॉलो थ्रू स्ट्रॉन्ग डे मिल जाएगा, वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन डेज का काउंट भी कंट्रोल में होने लग जाएगा और यहां पे general market trend up trend में आ जाएगा। इसके चांसेस बहुत बने रहेंगे। तो मेजर हमारे लिए लाइन हो जाती है 18,300 के ऊपर, 300 मान लीजिए आप राउंड फिगर में, और नीचे की साइड होती है 17,800 की। अगर आप मेंबर हैं तो आपको याद भी होगा मैंने हमेशा बात करी थी कि 18,250 के ऊपर ही मार्केट में हमें कोई कंफर्मेशन मिल पाएगा अप ट्रेंड का। यहां पे हमने मीन रिवर्सल के लिए खेल दिया, दैट इज एब्सोल्युटली ओके, पर हमारी हैवी क्वांटिटी यहां पे अगर हमने सिर्फ मीन रिवर्सल के लिए कुछ ट्रेड्स करी थी वहां पे क्वांटिटी होगी, इट्स एब्सोल्युटली ओके, पर इस सिचुएशन में जो अभी हमारे यहां पे ट्रेड बन रही है, इस सिचुएशन में क्वांटिटी हमारी हैवी तभी होगी जब मार्केट 18,300 के ऊपर सस्टेन करना स्टार्ट होगा, तभी इस कंप्लीट सिचुएशन की क्लैरिटी हमें मिल पाएगी। तो ये हो गया हमारा जनरल मार्केट ट्रेंड का आंसर।
अब हम देखते हैं कंप्लीट चार्ट को वीकली बेसिस पे। देखिए, अगर हम नॉर्मल सिचुएशन में देखें और अगर मैं आपको ये बोलूं कि हमें कभी भी मार्केट 16,800 के लेवल को रिटेस्ट हो जाता है तो क्या हमें कोई टेंशन की बात है? एक बार आप यहां पे ध्यान दीजिएगा, अगर मार्केट कभी भी 16,800 को रिटेस्ट करता है तो कहीं भी कोई ओवरऑल वीकली चार्ट्स के बेसिस पे आपको कोई भी एक परसेंट की भी दिक्कत यहां पे नहीं दिख रही। I am very sure आप समझ पा रहे हो। यहां तक मार्केट का रिटेस्ट करना, एक बार मार्केट ने 15,200 का सपोजिट बॉटम बनाया, ऑलमोस्ट 18,800 तक गया और यहां पे अगर ये रिटेस्ट करने आ जाता है 16,800 तक भी, हमें वीकली चार्ट में कोई भी चार्ट बिगड़ता हुआ सा नहीं दिखेगा। बट अगर हम बात करें कि मार्केट जिस तरीके का सिनेरियो यहां पे बना रहा है, अगर इसे अंडरकट करके 16,800 तक जाना है तो कोई ऐसी न्यूज मार्केट में होगी जो आज के दिन आपको और हमें नहीं पता है। और वो न्यूज अगर हम नॉर्मल सारी सिचुएशंस को ध्यान में रखें तो हमारे सामने सिंपल सी न्यूज आती है बजट के रिलेटेड। अब वो बजट के रिलेटेड क्या न्यूज हो सकती है? या तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन बढ़ जाए या फिर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन बढ़ जाए। यही मेजर सिनेरियो होता है हमारे मार्केट के लिए, जिसकी वजह से मार्केट एक बार 17,800 तो छोड़िए 16,800 को भी रिटेस्ट करेगा। और अगर इसे रिटेस्ट करना है तो ऐसा नहीं होगा कि बजट के साथ करेगा। I am very sure budget से पहले ये न्यूज डिस्पर्स हो जाएगी और अगर इसे रिटेस्ट करना हुआ तो यही न्यूज होगी इस रिटेस्ट का मेजर कारण। इसके अलावा नॉर्मल सिचुएशन में और कोई भी कारण नहीं हो सकता कि जिस तरीके का सिचुएशन मार्केट यहां पे बना रहा है एक मेजर हजार डेढ़ हजार पॉइंट का यहां पे आपको डिप दे दे, नहीं हो सकता। डिप ना देने का एक और कारण यह है कि अभी भी बहुत सारे लोग हैं जो अपनी रैली में बैठने का वेट ही कर रहे हैं। वो यहां पे भी मार्केट को मिस कर रहे थे और पहले भी हर एक सिचुएशन में वो मार्केट के करेक्शन का वेट ही कर रहे हैं, वो अभी तक चढ़ ही नहीं पा रहे। और अगर मार्केट कोई मेजर डिप दे देता है इस बार तो बहुत सारे लोग मार्केट में चढ़ जाएंगे। इसीलिए जब तक कोई मेजर न्यूज नहीं होगी और जो सिचुएशन हमारे सामने बजट की आ रही है उस समय हमारी मेजर न्यूज हो जाती है बजट के रिलेटेड, और बजट के रिलेटेड न्यूज हमारे सामने सिर्फ कैपिटल गेन से रिलेटेड आती है। अगर कुछ ऐसी न्यूज आती है बाहर और ये ऑलमोस्ट सर्टन हो जाता है कि बजट में हमारे सामने यहां पे मेजर कैपिटल गेन टैक्स आने वाला है, तभी होगा ऐसा सिनेरियो कि मार्केट नीचे की साइड रिटेस्ट कर जाए। हो सकता है मार्केट यहां पे टेस्ट कर जाए, 100-200 पॉइंट चले जाए, एक बार को मार्केट डाउन ट्रेंड में भी चल जाए, पर ओवरऑल बेसिस पे अगर हम कंप्लीट सिचुएशन को, सारी की सारी पिक्चर को ध्यान में रखते हैं तो I hope आप क्लैरिटी को समझ पा रहे हैं। नेक्स्ट आती है हमारी क्वांटिटी बढ़ाने की बात। क्वांटिटी बढ़ाने की बात बहुत सिंपल सी है, 18,300 के ऊपर ही अगर हम क्वांटिटी बढ़ाते हैं तभी हमारे लिए रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हमारे फेवर में रहेगा, क्योंकि general market trend up trend में आ चुका होगा। तब तक हमें थोड़ी सी क्वांटिटी को कंट्रोल करते हुए काम करने में कोई दिक्कत नहीं है।
एक होता है मार्केट का बिल्कुल धराशायी हो जाना, दूसरा होता है मार्केट का एक रेंज में जिगजैग करते जाना ऑलमोस्ट 15-20 दिन के लिए। इस सिचुएशन में कहीं भी कोई दिक्कत नहीं है, मार्केट चाहे तो इस सिचुएशन में आराम से रह सकता है। मार्केट चाहे तो 17,500 से लेके 18,300 के बीच में अगर जिगजैग करना चाहे तो इसमें कहीं भी कोई दिक्कत नहीं है। इसीलिए मार्केट की कंफर्मेशन के लिए वेट करने में एज सच कोई दिक्कत नहीं होती। आई होप आप इस पॉइंट को समझ पा रहे हैं, कंप्लीट सिचुएशन को समझ पा रहे हैं। ये हो गया है कंप्लीट डिस्कशन जो मैं आपके साथ करना चाहता था। अब हम डिस्कशन कर लेंगे इंट्राडे चार्ट पे और इंट्राडे बेसिस पे। आई थिंक कल के दिन इंट्राडे पे भी हमारे पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है, बिकॉज कल के दिन हमारे सामने वीकली एक्सपायरी भी है। देखिए, सबसे पहले इंट्राडे पे ध्यान रखिएगा, जहां पे भी मार्केट खड़ा है यही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर 17,970 का लेवल टूटता है, अंडरकट होता है, तो यहां पे मार्केट में एक शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी बन जाएगी और किसी भी शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी में मार्केट में 18,050 के ऊपर के स्टॉप लॉस की रिक्वायरमेंट होती ही नहीं है और टारगेट्स बड़े हो सकते हैं। प्लस अगर कल फर्स्ट हाफ में मार्केट कहीं पे भी जिगजैग कर जाए एक छोटी सी रेंज में 12, 12:30, 1 बजे के बाद जिस भी साइड का डायरेक्शन देता है, हीरो जीरो ट्रेड का भी कल के दिन चांसेस मिले रहेंगे, तो वहां पे हमारे लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। पॉजिटिव साइड की अपॉर्चुनिटी हमारे लिए मार्केट में बनती है जब मार्केट 18,050 के ऊपर 2 से 3 कैंडल सस्टेन कर जाए, तो इमीडिएट टारगेट हमारा आता है 18,150 का एंड इवन सेकंड टारगेट आता है 18,250 का। हो सकता है अभी आपको लगे कि अनंत 18,250 का टारगेट थोड़ा बड़ा हो गया, पर बिलीव मी कल के दिन एक्सपायरी है। अगर कल के दिन पॉजिटिव साइड के ड्रामे होने हुए तो बड़े होंगे, वरना नहीं होंगे। छोटे मोटे पॉजिटिव साइड के ड्रामे कल के दिन एक्सपेक्टेशंस बहुत कम हो जाती है, तो इस चीज का ध्यान रखिएगा। अगर मार्केट 18,000 के नीचे की क्लोजिंग देता है तब भी हमें थोड़ा सा कॉशियस होने में कहीं भी कोई दिक्कत नहीं है, पर हमें कल के दिन अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलने के चांसेस है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। अगर आप इंट्राडे बेसिस में कल के दिन सेलिंग करना चाहते हैं कॉल और पुट दोनों, तो वो अगर आप करते हैं तो सिर्फ फर्स्ट हाफ में कर सकते हैं। आपको यहाँ पे 20 से 30% के प्रीमियम का डीके मिल सकता है, पर स्टॉप लॉस स्ट्रिक्ट रखिएगा क्योंकि सेकंड हाफ में मूवमेंट आया तो दोनों साइड के कॉल और पुट जो हम सेल करते हैं वो दिक्कत में आ सकते हैं। सपोज करते हैं आपने सोचा कि 18,100 पे आप कॉल भी सेल करना चाहते हो, पुट भी सेल करना चाहते हो, कर सकते हो। या तो ये काम किया जाता है मॉर्निंग में नौ साढ़े नौ से लेके रफली बारह साढ़े बारह एक बजे के बीच में, या फिर काम किया जाता है ढाई बजे या दो बजे के बाद जब मार्केट दिखे कि कंप्लीट रेंज में जा चुका है और थोड़ा सा जिगजैग हो रहा है, उस समय बीच में बारह से ढाई के बीच में यह काम हमें थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए। आई होप ये पॉइंट आपके लिए क्लियर होगा। अगर हम F I S D I S के मोमेंट की बात करें तो थर्ड ऑफ जैन का मोमेंट हमारे सामने प्रेजेंट है। थर्ड ऑफ जैन को डी I S ने 350 करोड़ की परचेस करी थी, एफ I S ने 628 करोड़ की सेल करी थी। इतना मेजर यहां पे हमें कुछ भी इंडिकेशन नहीं मिल रहा है।
पुट कॉल रेशियो की बात करें तो 0.93 के आसपास चल रहा है पुट कॉल रेशियो। कल के दिन वैसे भी वीकली एक्सपायरी है तो हम पुट कॉल रेशियो पे ज्यादा ध्यान नहीं देंगे, और ऐसे भी एनी विच वेज कल के दिन पुट कॉल रेशियो हमें ज्यादा कुछ इंडिकेशन नहीं दे रहा है तो हम उसे फॉर द टाइमिंग अवॉइड कर देंगे। ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट लेवल मार्केट के इवन वीकली बेसिस पे और डेली बेसिस पे इमीडिएटली हमारे सामने आ रहे हैं। ये वाला तो आ जाता है इमीडिएट इंपॉर्टेंट लेवल 17,800 का। ध्यान रखिएगा मार्केट के लिए 18,000 का और फिर 17,800 का मेजर लेवल बना रहेगा। आई होप आज का ये डिफरेंट वीडियो आपको मजा आया होगा। अगर मजा आया तो लाइक करना मत भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स मिल जाएंगे और प्राइवेट चैनल पर जुड़ने का प्रोसेस भी मिलेगा। काफी एडिशनल अपडेट्स मिलती है आपको वहां पे, चाहे तो उसका पार्ट बन सकते हैं। Happy learning and I will see you very soon.